छोटे साइज़ के डॉक्यूमेंट को हम बड़े साइज़ में कैसे print आउट कर सकते हैं। जैसे पैन कार्ड हो गया, वोटर आईडी हो गई, ये छोटे साइज़ में रहते, पर हमको बड़े साइज़ में इसका print आउट निकालना है तो हम किस तरीके से निकालेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे मैं ये दिखा देता हूँ, ये मेरा ड्राइविंग लाइसेंस है, तो इसको ही मैं आज print आउट इसका करके बताने वाला हूँ और क्या सेटिंग्स करनी पड़ेंगी वो भी आप आगे देख लीजिएगा। सबसे पहले आपको स्कैनर पे डाल देना है आपके print आउट पे, तो जो जैसा भी आपको रखना हो उस तरीके से आप यहाँ पे इसको रख दीजिएगा। और जिन भी भाइयों को नहीं पता है वो ज़रूर देखेगा, और जिनको पता है तो वो भी देखेगा, क्योंकि हो सकता है उसमें कुछ डाउट आपका क्लियर हो जाए। जैसे कि यहाँ पे मैंने रख दिया है और मैं आ गया हूँ मेरे कंप्यूटर पे, जैसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको। और अब मैं स्क्रीन पे आ जाता हूँ मेरा। तो यहाँ पे जैसे ही मैं स्क्रीन पे आ गया तो आपको आपका प्रिंटर का जो भी जो आपने ड्राइवर इंस्टॉल कर रखा था उसके स्कैनर पे आ जाना और यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से स्कैन कर लेना है, जैसे हम डॉक्यूमेंट्स मोड पे इसको स्कैन करते हैं। तो आपको जो भी रेजोल्यूशन वगैरह रखना हो वो रख लीजिएगा। और मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको स्कैन करके ये बता देता हूँ। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को बिना लाइक करे मत जाइएगा। और चैनल पे नए हो अगर तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं इस तरीके की वीडियो आपके लिए बनाता रहता हूँ। तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पीडीएफ में लिया था, तो ये मेरी यहाँ पे पीडीएफ बन के तैयार हो गई। तो ये इस तरीके से छोटे साइज़ में हुई है। जैसे कि मैं यहाँ पे इसको जूम आउट करके आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसे हुई है। और यहाँ डायरेक्टली मैं इसको print के ऑप्शन पे ले आता हूँ। जैसे हम यहाँ पे फाइल पे आएंगे और यहाँ पे print का ऑप्शन मिल रहा है, या फिर आप कंट्रोल पी प्रेस करके भी आ सकते हैं। तो आप देख सकते हो ये ए फोर साइज़ का पेज है और इसके अंदर हमारा ड्राइविंग लाइसेंस कितना छोटा दिख रहा है आपको। तो ये छोटे साइज़ का है क्योंकि हमने छोटे साइज़ में स्कैन करे थे। अब बहुत सारे लोग उन क्या करते हैं, फिट कर लेंगे, एक्चुअल साइज़ कर लेंगे, पर मैनुअली कैसे करना उसको कस्टम करके वो चीज़ बताने वाला हूँ। जैसे यहाँ पे कस्टम स्केल लिखा हुआ है आपका, तो इस पर आ जाना है। इस पर आपको परसेंट लिखा हुआ होगा तो आपको इसको बढ़ाते जाना है। और बढ़ाने के बाद डायरेक्ट आप print मत करिएगा। जैसे आपको ऊपर मार्क का ऑप्शन दिख रहा है, चेक मार्क का, तो आप उस पर चेक करके अनचेक कर दीजिएगा, तो उसमें शो हो जाएगा कि आपका कैसा है, बड़े साइज़ में हुआ। तो जैसे ये मैं चेक करके अनचेक कर रहा हूँ क्योंकि सिर्फ शो कराने के लिए हमारा जो डिस्प्ले है उसके अंदर। अगर आपको डायरेक्ट print कर दोगे तो फिर वो आपका एक पेपर वेस्ट जाएगा और आपका जो साइज़ चाहिए था आपको वो साइज़ में नहीं मिलेगा। इसलिए आप पहले इसमें चेक मार्क कर लीजिएगा और फिर अनचेक कर लीजिएगा। अब जैसे मुझे print आउट निकालना है तो मैंने पहले इसके जो स्केल था एक कस्टम साइज़ का हमारा, तो उसको मैंने बड़ा छोटा करके देख लिया। अब जैसे मैंने यहाँ पे एक सौ अस्सी परसेंट कर लिया हूँ। अब इसको क्या करूँगा, मैं यहाँ पे print आउट निकाल लूँगा। तो जैसे ही मैं यहाँ पे print पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे print होना चालू हो गया। और मैं यहाँ पे प्रिंटर पे आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे हमारी प्रिंटिंग चालू हो गई है।
तो इस तरीके से आप छोटा बड़ा साइज़ करके आप पहले देख लीजिएगा, उसके बाद ही आपको print करना है। अगर आप डायरेक्ट साइज़ बड़ा करके print निकाल दोगे तो हो सकता हो बड़ा साइज़ निकल जाए या छोटा साइज़ निकल जाए, क्योंकि ये छोटा डॉक्यूमेंट है इसके हिसाब से अलग स्केल चलता है और बड़े साइज़ के डॉक्यूमेंट के अलग स्केल चलते हैं। तो ये जैसे हमारा यहाँ पे print आउट निकल चुका है, तो आप print आउट का साइज़ देख सकते हो जो हमने डॉक्यूमेंट को बड़े साइज़ में किया था। और एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि आप जब भी इसको स्कैन करें तो आप इसमें जो रेजुलेशन है वो हमेशा बढ़ाइए, क्योंकि हम इसमें कस्टम साइज़ में इसको हम रेजुलेशन इसमें थोड़ी सी बड़ी होती है तो उसमें रेजुलेशन इसमें कम शो होगा। तो देख सकते हो किस तरीके से हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पे बड़ा साइज़ में निकल चुका है। आप देखिए ये जो मेरा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है कितना छोटा लग रहा है उसके आगे। तो इस तरीके से आप बड़े डॉक्यूमेंट निकाल सकते हैं। और जो मैं सेकंड चीज़ आपको बता रहा था कि आपको जो रेजुलेशन है हम जब स्कैन करते हैं तो उसके अंदर आपको रेजुलेशन हमेशा ज़्यादा ही रखनी है जो डॉक्यूमेंट की रेजुलेशन रहती है, क्योंकि इसमें क्या होता है जब हम स्केल साइज़ इसका बड़ा करेंगे तो यहाँ पे जूम होती है फ़ोटो, तो उसके थोड़े से ग्राफिक्स कम हो जाते हैं। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। और वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।